आज की कक्षा कल की ही कक्षा के अगले भाग के रूप में स्थापित होगी और एक नई सूचना के साथ हम लोग ये कक्षा शुरू करेंगे। हालिया दिनों में, पिछले कुछ ही दिनों पहले, एक प्रसिद्ध पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला जी की हत्या कर दी गई थी। उनकी माताजी जो तकरीबन बावन वर्ष की हैं, उन अ, उनकी प्रेगनेंसी की खबरें इस समय अ, आम हैं इस समय पूरे भारत में। और ये हमारे लिए इसलिए ज़रूरी खबर है क्योंकि ये पचास वर्ष से अधिक उम्र की वो महिलाएँ, या आप ऐसा कह सकते हैं कि वो महिलाएँ जिनके अंदर फर्टिलाइजेशन प्रोसेस पूरी तरीके से तीस साल पैंतीस साल में भी समाप्त हो जा रही है, ऐसी महिलाओं के लिए भी ये बात वरदान के जैसे है कि पचास वर्ष में भी कंसीव किया जा सकता है। और आप लोग चूँकि योग के आचार्य हैं तो आपको ये अपने बात अपने मन में ये बात बिठा लेनी चाहिए कि यदि कोई ऐसा केस मिलता है जहाँ पे पीसीओडी की संभावनाओं के कारण से फर्टिलाइजेशन रेट बिल्कुल शून्य हो चुका है, तो वहाँ पे आप अपनी योग्यताओं का यानी योग के आसनों का उपयोग करके और पचास वर्ष तक यानी you have fifteen years, पैंतीस साल में यदि कोई ऐसा है जो जिसके माँ बनने की क्षमताएँ समाप्त हो जाती हैं तो आपके पास मौका है पंद्रह वर्ष तक। आप यदि ठीक मेहनत ठीक दिशा में करेंगे तो बीच में कभी भी अच्छा रिजल्ट दे सकेंगे अपने क्लाइंट को। तो ये आज एक बहुत बड़ा एक तरीके से घटनाक्रम कहा जा सकता है मेडिकल हिस्ट्री में। पचास वर्ष वैसे तो ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत सारी खबरें होती रही होंगी, लेकिन आज ये राष्ट्रीय खबर है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ में डिस्कस जरूर करना चाहिए। आज हम लोग बात कर रहे हैं वेदों में योग के विषय में, चर्चा जारी है। पिछली भी कक्षा में हमने थोड़ा सा वेदों के विषय में जानने की कोशिश की थी कि वेद क्या है, कितने सूक्त हैं और किन किन वेदों से क्या क्या चीज़ें निकल के आती हैं। आज मेरे पास एक फ़ोन आया था प्रातःकाल आउट ऑफ इंडिया जॉब के लिए कि सर मुझे विदेश में नौकरी करनी है और मैंने सुना है कि आपका सेंटर, मैंने कहा जी बिल्कुल आपने सटीक सुना है। क्या आपने शिक्षा ग्रहण की है? तो मैंने फाइव हंड्रेड आवर टीटीसी की है, ऐसा उन्होंने कहा। हाँ, ठीक बात है। हाँ, तो बोले कि क्या सैलरी एक्सपेक्टेशंस है? तो तकरीबन दो लाख रुपए। क्यों? क्योंकि एक लाख सवा लाख रुपए तो भारत में अभी वो कमा रहे हैं। ठीक, अच्छी बात है। तो दो लाख क्या, मैं हम लोग तो रेडी हैं आपको दो लाख रुपए देने के लिए, अभी तो आपको ये सिद्ध करना होगा कि आपके पास वो नॉलेज है। और आप यकीन मानिए, उन्हें ईड़ा और पिंगला का नाम भी सही ढंग से नहीं पता था। ईड़ा को इंगला और पिंगला को पीड़ा, इस तरीके के नाम। मैंने पूछा कहाँ से आपने टीटीसी की है, तो टीचर्स ट्रेनिंग उन्होंने ऑब्टेन की है ऋषिकेश से। अब आप दो चीज़ें समझ सकते हैं, या तो ऋषिकेश वालों ने क्वालिटी इतनी ख़राब कर दी, जो कि मैं बिल्कुल नहीं मानना है, और या तो छात्र ऐसे हैं जिनको इतना भी नहीं पता है। और यदि आप बात सुनते तो लिटरली आपको बहुत हँसी आती शुरुआत से लेकर अंत तक, क्योंकि अतिशय मात्रा में ओवर कॉन्फिडेंस एक्चुअली और ज़बरदस्ती के बनावटी के अंग्रेजी के शब्द, है ना, और ऐसा दिखाने की कोशिश की जैसे बिल्कुल आंग्ल भाषा के प्रवक्ता के रूप में वो स्थापित है। मैं उनकी ना ही उनका नाम ले रहा हूँ, ना ही उनकी आइडेंटिटी बता रहा हूँ। मैं एक उदाहरण के माध्यम से आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ट्राई टू बी नेचुरल, जो आप हैं वो बने रहिए, प्राकृतिक बनिए। एक चीज़। दूसरी चीज़, कभी भी कोई चीज़ ना आए वो बहुत अलग चीज़ है। आपको इतना तो पता होना चाहिए एटलीस्ट कि योग शब्द क्या है, कैसे है, कहाँ से गठित होता है और कैसे कैसे बनता आता है। फंडामेंटल ऑफ योगा जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हम ना सिर्फ नेट के लिए फोकस है, अपितु एक और चीज़ के लिए फोकस है, वो है अपना पर्सनल नॉलेज। पर्सनल नॉलेज एक ऐसा नॉलेज जिससे हम एक घंटा में बहुत बहुत सप्रेस करके लेके आते हैं, और यानी कि मैं आपको सिर्फ घी घी प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है। दूध दही छाछ मट्ठा ये सब यूनिवर्सिटी कॉलेज बना हुआ है इसके लिए, मेरे पास से आपको घी घी मिल रहा है। तो आपका काम क्या है, उस घी को अच्छे तरीके से लिखना और उस पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ रिसर्च करते रहना, थोड़ी बहुत चीज़ें आप अपने विषय से भी उसमें ऐड ऑन करते रहिए। आज हम लोग बात जब कर रहे हैं तो कल मेरे मैं कक्षा पढ़ा के समाप्त किया तो <clears throat> हमारे साथ में रहने वाले लोगों ने एक ने मेरे को ये आइडिया दिया कि ऐसा जैसे शुरुआत होती है, जब ब्रह्म की शुरुआत हो रही थी तो मैंने आपको बताया था कि ब्रह्म के बाद से वही शंकर का, ब्रह्मा का, विष्णु का, तीन तरीके का योग और उसी तीनों के आधार पे आठ प्रकार के योगों का वर्णन और उन सारे योगों से फिर मॉडर्न जो नए नई टर्मिनोलॉजीज योग की इंगित होती हैं वो आता है निकल के। एक चीज जो रह गई वो है हिरण्यगर्भ के विषय में। हिरण्यगर्भ जो है, एक बहुत प्रसिद्ध श्लोक है हिरण्यगर्भ से संबंधित कि योग के सबसे पुरातन जो वक्ता हैं वो हिरण्यगर्भ ही हैं, उसके अलावा और कोई नहीं है। और ये बहुत फेमस लाइन है योगस्य वक्ता के रूप में कि इनको ही, हिरण्यगर्भ को ही बोला जाता है। महाभारत में भी ये बात स्वीकार की गई है और याज्ञवल्क्य स्मृति में बहुत तरीके से इस बात को स्वीकार किया गया है। तो आपको ये लाइन लिख लेनी चाहिए, लिखना है कि हिरण्यगर्भो योगस्य वक्ता नान्यः पुरातना। ये याज्ञवल्क्य के एक ऋषि थे, उन्होंने अपनी स्मृति में संभवतः दूसरे अध्याय में लिखा है, अ, दूसरे या नहीं, दूसरे में नहीं, महाभारत में बारहवें अध्याय में है, याज्ञवल्क्य स्मृति के बारहवें अध्याय में, ठीक है, याज्ञवल्क्य स्मृति के बारहवें अध्याय के पांचवें खंड में ये दिग्दर्शित है, लिखा गया है कि योगस्य हिरण्यगर्भो योगस्य वक्ता नान्यः पुरातनः।
हिरण्यगर्भो योगस्य वक्ता नान्यः पुरातनः। यानी हिरण्यगर्भ जो है वो योग के आदि वक्ता हैं। अब जब ये पूछा जाए कि ईश्वर का योग निकल के आता है, ईश्वर से जब योग आपके सम-, सम्मुख प्रतिबिंबित हो रहा है, तो क्या कोई ऐसा है बीच में जो बिफोर पतंजलि है? क्योंकि पतंजलि का तो काल बिल्कुल सटीक समय है, पुष्यमित्र शुंग जो है वो, अ, प्र-, अ, दिख रहे हैं, लेकिन पुष्यमित्र शुंग से पहले मौर्य साम्राज्य बहुत अच्छे तरीके से स्थापित रहा। मौर्य साम्राज्य के कई सारे, अ, चक्रवर्ती सम्राट हुए, जिसमें खुद चंद्रगुप्त मौर्य था, अ, अ, उनका बिंदुसार था बेटा, उसका बेटा अशोक था जो कि बहुत बहुत धार्मिक व्यक्ति कालांतर में सिद्ध हुआ, है ना। और ऐसे करके बहुत सारे लोग थे, तीन चार लोग पाँच लोग आए और काफ़ी, काफ़ी डेवलप किया मौर्य वंश जो है। परंतु, अ, उनके बाद जब ये ब्राह्मण साम्राज्य शुरू होता है, पुष्यमित्र शुंग का काल शुरू होता है, उसमें पतंजलि आते हैं। तो क्या कोई ऐसा है जो ईश्वर और पतंजलि के मध्य भी है? कोई ऐसा है जो एग्जिस्ट करता है? और कोई ह्यूमन फॉर्मेट में कौन है जो ये सबसे पहली बार बताता है? अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि मुझे ये बताइए, कोई ऐसे ऐसे नाम को लीजिए जो ह्यूमन रूप में, अ, इस चीज़ को डिफाइन किया हो, पहला वक्ता, सबसे पहला व्यक-, व्यक्ति जो ईश्वर ना हो, क्या पतंजलि है वो सबसे पहले व्यक्ति? बिल्कुल नहीं, पतंजलि नहीं है। पतंजलि अथ योग अनुशासनम से शुरू करते हैं, यानी उनके पहले बहुत सारा योग था जो, अ, इधर उधर कई शाखाओं में बटा हुआ था। पतंजलि उसे स्वीकार करते हैं और उसे स्वीकार करके उसकी एक शाखा को, अ, प्रदर्शित करते हैं। परंतु जब हम बात करते हैं बहुत, अ, पहले वक्ता की, तो हिरण्यगर्भ का नाम आता है और याज्ञवल्क्य स्मृति इस बात को कहती है। महाभारत भी इसी बात को स्वीकार करता है। महाभारत दूसरे अध्याय में स्वीकार करता है, उसका तीन सौ चौरानवे बाई, देखिए two by three ninety four by sixty five, तीन सौ चौरानवे के पैंसठवें खंड में महाभारत में ये बात लिखी गई है। सांख्यस्य, सांख्यस्य वक्ता कपिलः, यानी सांख्य के वक्ता कपिल हैं। सांख्यस्य वक्ता कपिलः, लिखिए मीना जी, क्या सोचने में, मैं शक्ल देखते रहता हूँ, ऐसे देखते रहोगे तो बढ़िया रहेगा, कम से कम कैमरा ऑन रहेगा। आप देखो, आप देख रही थी तो आप भूल गई थी लिखना। अब मैं क्या बताऊंगा ये पूनम को, काशीनाथ पाटिल को, रंजना जी को, पूनम रसल, अंकित, सरोज सैनी, आप लोग वीडियो ऑन किया कीजिए महाराज। हाँ। <clears throat> हम्म, क्या लिखा? सांख्यस्य वक्ता कपिलः परमर्षि स उच्यते। परम ऋषि हैं, परम ऋषि। देखो ब्रह्म ऋषि नहीं बोला इनको, महाभारत वाले भी बड़े एक्सपर्ट थे। महाभारत में तो लिखा तो खैर जो पूरी व्याख्या है वो तो वेद व्यास की है, लेकिन वेद व्यास जैसा कोई राइटर न भूतो न भविष्यति, है ना। तो वो उनके शब्दों में उतनी ही जान है। इवन अगर आप तुलना करेंगे कालिदास तुलसीदास से, तो इन दोनों क्या कहते हैं, रामा मतलब राम संप्रदाय वाले लोगों से भी और किसी भी राइटर से कई गुना शानदार जो राइटर हुए हैं वो वेद व्यास हुए हैं, ठीक है। और वेद व्यास की कोई तुलना नहीं। परम ऋषि स उच्यते कहते हैं कपिल को कि कपिल जो है वो परम ऋषि हैं, ना ही वो देव ऋषि हैं, ना ही वो ब्रह्म ऋषि हैं, ना ही वो राज ऋषि हैं, परम ऋषि स उच्यते। हिरण्यगर्भो योगस्य वक्ता नान्यः पुरातन, ये लाइन उनकी है कि सांख्य के वक्ता जैसे कपिल है वैसे ही योग के वक्ता हिरण्यगर्भ हैं। अब हिरण्यगर्भ को इसलिए बीच में से भगा दिया गया क्योंकि देखो कपिल जैसे सांख्य के बराबर हैं, है ना। जब भी कपिल सांख्य दर्शन की बात की जाती है तो एक ही नाम आता है, कपिल कपिल कपिल, ठीक है। लेकिन जब योग दर्शन की बात आता है तो we always care of Patanjali. हमारे दिमाग में एक ही नाम आता है पतंजलि, जबकि एक्चुअली में the person who describe each and everything about yoga, बहुत सारे विषयों में जो बात की वो हिरण्यगर्भ ने की। लेकिन गजब की बात ये है कि जैसे मान लीजिए विजय कुमार नाम के एक व्यक्ति ने फॉर एग्जांपल कोई चीज़ बना दी, ठीक है, चलो विजय कुमार को हटाओ, शिवाजी को लेके आते हैं। शिवाजी की वंशावली में आप देखेंगे तो तकरीबन पाँच या छः शिवाजी हुए हैं। आप देखिए तो उस समय जो उनके कालखंड में सौ दो सौ साल के अंदर तकरीबन चार पाँच शिवाजी तो हुए हैं। राजा राम के पुत्र थे वो भी शिवा शिवाजी थे, और कई सारे लोग शिवाजी हुए हैं। लेकिन जो मेन वाले शिवाजी थे ना, जो जीजाबाई के पुत्र जो थे, वो उनकी गाथा अलग है। तो उनके नाम पे कई सारे अन्य शिवाजी लोगों को भी लिबर्टी मिलती है, यानी उनका भी अध्ययन चल रहा होता है। ये एक बहुत शानदार बात कही जा सकती है। जैसे मान लीजिए स्वाति जी के पिताजी का नाम मिस्टर एक्स वाई जेड है, ठीक है, या चलिए विजय कुमार को ही ले लेते हैं। विजय कुमार जी के पिताजी का नाम फॉर एग्जाम्पल राम है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए विजय जी के पिताजी का नाम राम है तो विजय जी का नाम राम द्वितीय क्यों नहीं रखा गया या राम तृतीय क्यों नहीं रखा गया, है ना। इनका नाम अलग कर दिया गया। ये नाम अलग करने की परंपरा पहले नहीं थी, पहले नाम एक ही जैसे चला करते थे, ठीक है, कि राम प्रथम, राम द्वितीय, राम तृतीय, राम चतुर्थ, ऐसे करके। जैसे आप सातवाहन वंश में जाएंगे तो उसमें बहुत सारे सप्तकर्णी हैं, ठीक है, सप्तकर्णी, पुलुमावी सप्तकर्णी, ऐसे करके कई सारे सप्तकर्णी। आप अकबर को भी देखिए तो अकबर में भी दो अकबर है, अकबर प्रथम, अकबर द्वितीय। तो ये नाम ऐसा क्यों चलाता चलता था? पहले ये नाम को लेके बहुत फिलोसफीज नहीं थी, लेकिन कालांतर में ये महसूस किया गया कि ये नाम एक एक व्यक्ति का नाम एक परिवार में एक ही रहे तो ज़्यादा बेटर है, दो नाम होने से बहुत कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। और यही किया गया हिरण्यगर्भ के साथ भी। हिरण्यगर्भ कायदे से नाम एक था, लेकिन उसी कालखंड में जिस जिस समय हिरण्यगर्भ ने बताया था, तो उसी कालखंड में कई सारे हिरण्यगर्भों का वर्णन आता चलता चला गया। और ऐसे करते करते तकरीबन सात हिरण्यगर्भ इतिहास में लिख दिए गए। अब आप कंफ्यूज हो जाएँगे और मैं भी कंफ्यूज हूँ आज तक कि कौन वाले हिरण्यगर्भ जो है वो ओरिजिनल है, किसको मानेंगे। ठीक है, अब हिरण्यगर्भ को जब आप ईश्वर ही बोल दोगे कि ये ईश्वर है तो जाहिर सी बात है कि हम ईश्वर को ही स्वीकार करेंगे, क्योंकि उनसे कौन बैर मोलेगा कि नहीं नहीं ईश्वर नहीं थे, महादेव नहीं थे, हिरण्यगर्भ। अगर कोई बोल दे कि हिरण्यगर्भ, पहले हिरण्यगर्भ जो थे वो ईश्वर स्वयं थे, तो अब क्या कहाँ से उनको बोल दोगे कि नहीं नहीं हिरण्यगर्भ के रूप में वो नहीं थे। वैसे हिरण्यगर्भ का मतलब होता है कि हिरण्य का मतलब क्या होता है, हिरण्य का मतलब होता है सोना, सोना जो होता है ना हिरण्य, हिरण्य जैसा, और गर्भ का मतलब होता है जहाँ से उत्पत्ति हो रही है, तो सोने के जैसी उत्पत्ति वाला कुछ हो, तो इसका भी डिस्क्रिप्शन कई तरीके से आता है। फॉर एग्जाम्पल सूर्य से निकला हुआ चीज़, क्योंकि वो भी सोने जैसे तप्त थे तो उनको भी बोला जा सकता था। कुछ ऐसी चीज़ें जो मतलब सोने को केंद्र बिंदु में माना गया हिरण्यगर्भ के नाम में, ठीक है। और कई प्रकार के हिरण्यगर्भ का वर्णन आता है। तो सात आप लिख लीजिए, one two three four five करके सात हिरण्यगर्भ। हिरण्यगर्भ बस ऊपर लिख लीजिएगा, वन टू थ्री फोर नीचे करके लिखिएगा, ठीक है। पहला हिरण्यगर्भ जो है वो सूर्य को ही माना जाता है। पहले हिरण्यगर्भ जो है वो सूर्य को माना जाता है, और ये माना जाता है कि योग के सबसे प्राचीन वक्ता सूर्य हैं, क्योंकि सूरज से प्राचीन इस ब्रह्मांड में कुछ भी नहीं। लेकिन कालांतर में ये माना गया कि नहीं नहीं, सूरज से प्राचीन खुद ब्रह्मांड है। सूरज खुद ही ब्रह्मांड का चक्कर दौड़ रहा है, सूरज ब्रह्मांड के चक्कर में दौड़ रहा है, और पृथ्वी जो है सूरज के चक्कर में दौड़ रही है, चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर में दौड़ रहा है, और आजकल तो ये जो ग्रह भेज देते हैं ये चंद्रमा के चक्कर में दौड़ रहा है, है ना। अभी मंगल मिशन जो गया था वो चंद्रमा के साथ ही दौड़ रहा है। तो यानी सब दौड़ ही रहे हैं, और जिसके पीछे सूरज दौड़ रहा है, जिस गैलेक्सी में मिल्की वे, मिल्की वे गैलेक्सी खुद किसी की किसी गैलेक्सी में दौड़ रही है, है ना। तो सब ये यूनिवर्स जो है वो चलायमान है, और ये ऐसी लाइन है यूनिवर्स जो चलायमान है। इस पे अगेन आप थोड़ा सा अपने दिमाग पे जोर डालेंगे तो आप दो घंटे का लेक्चर तो दे ही सकते हैं। मैं इस पे बड़े आराम से दे सकता हूँ कि ये संसार रुकता नहीं है, ये चलायमान है, हर चीज़ यहाँ चलती रहती है। और यदि आप किसी चीज़ को रोकने की कोशिश करेंगे तो आप प्रकृति के साधारण नियमों के विरुद्ध जाने की पुरजोर कोशिश करते हैं। और मेडिटेशन इसी का नाम है। मेडिटेशन किसका नाम है कि आप अपने रनिंग माइंड से कैसे ईश्वरत्व को पकड़ने पकड़ने की कोशिश कर लेते हैं। जैसे उड़ता हुआ पक्षी, छोटी सी पक्षी जो है चिड़िया, उसके सामने से यदि मक्खी जा रही हो तो उड़ते हुए मक्खी को वो कैच कर सकती है, ये कैपेसिटी होती है, ठीक है। क्रिकेटर जैसे बॉल बहुत तेज़ी से दौड़ती जा रही है और क्रिकेटर भी दौड़ता हुआ जा रहा हो और जंप करके वो बॉल को पकड़ ले, एक्सपर्टाइज है। मेडिटेशन भी ऐसी ही एक्सपर्टाइज का नाम है। बहरहाल सेपरेट पार्ट। चलायमान के विषय में मैं बस, बस आपको बता रहा हूँ कि चलने वाली सारी चीज़ें मन को भी चलने देना चाहिए, बस ये है कि वो कंट्रोल्ड तरीके से चले तो ज़्यादा बेटर होगा, है ना। और ठीक है, वैसी ही बात है जैसे नाभिकीय विखंडन होता है, न्यूक्लियर फ्यूज़न जो है या फिजन जो है वो ऐसी ही व्यवस्था है। एक बड़े से सिस्टम में न्यूक्लियर एटॉमिक जो चार्जेस है वो डाल दिए जाते हैं और वो फिर वो फटना शुरू होता है धीरे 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 धीरे, बहुत उसमें अनियंत्रित चयन प्रक्रिया शुरू हो जाती है तो विद्युत पैदा होती है। लेकिन जैसे उसको कंट्रोल करना होता है तो डी टू यानी भारी जल भेज दिया जाता है, तो वो कंट्रोल हो जाता है, वापस से उसे कंट्रोल कर लिया जाता है। और या फिर कुछ रॉड्स होती हैं जो ऐसे नाभिकीय विखंडन को कंट्रोल कर लेती हैं। ऐसे ही मन होता है, मन को चलने दीजिए, जितना दौड़ रहा है दौड़ने दीजिए, सिर्फ उसको होल्ड करने का कार्य होना चाहिए। तो सूर्य को पहला हिरण्यगर्भ माना जाता है। दूसरा जो है वो बुद्धि को ही माना जाता है। बुद्धि जो है वो दूसरे हिरण्यगर्भ के रूप में स्थापित है। ये स्वीकार किया गया है कि योग को सर्वप्रथम जिसके भी द्वारा, किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा नहीं, ये उस समय के लगभग हर व्यक्ति के मस्तिष्क में ये बात आई होगी, और जिस जिसके मस्तिष्क में ये बात आई होगी उसे, उस तत्व को बुद्धि कहा जाता है और उसे ही हिरण्यगर्भ कहा जा सकता है। ये बेसिकली एक राइटर हुए हैं, नाम लिख लीजिए, योग मार्तंड पुस्तक का नाम है, योग मार्तंड्य। ठीक है, योग मार्तंड एक पुस्तक है, उस पुस्तक में आचार्य सूर्य जो है, सूर्य को तो मानते ही हैं, सूर्य को हिरण्यगर्भ मानते ही हैं, सूर्य को हिरण्यगर्भ मानते ही हैं, साथ ही साथ ही महत को, महत को महाभारत के, महाभारत के श्लोक से तुलनात्मक अध्ययन करके बुद्धि को भी हिरण्यगर्भ के रूप में स्वीकार करता है। ठीक है, कोई बता सकता है योग मार्तंड पे लिखी गई सबसे बेहतरीन टीका कौन सी है? रुको, क्या कह रही हैं आप, क्या कह रही हैं राधा जी?
सर ये लाइन रिपीट कर दो वापस लास्ट वाली।
क्या बोला मैंने? <laughs> मैंने बोला कि सूर्य, क्या बोला भाई एक बार बोलो, मैंने तो खुद ही बोल के क्या बोल दिया।
योग मार्तंड पुस्तक में सूर्य को हिरण्यगर्भ मानते हैं उसके बाद।
सूर्य को हिरण्यगर्भ मानते हुए आचार्य सूर्य, आचार्य सूर्य ने सूर्य को हिरण्यगर्भ माना है, और सूर्य को हिरण्यगर्भ मानते हुए बुद्धि महाभारत में वर्णित श्लोक को आधार मान के बुद्धि को भी हिरण्यगर्भ माना है। बुद्धि को भी महाभारत में एक श्लोक वर्णित है, हिरण्यगर्भो भगवान बुद्धिरति स्मृतः, उसका, उसको मानते हुए, उसको मानते हुए बुद्धि को भी महत्वपूर्ण माना है, महत्वपूर्ण हिरण्यगर्भ माना है।
बता सकता है कोई योग मार्तंड पे सबसे बेहतरीन टीका कौन सी है? <clears throat> योग मार्तंड की सबसे शानदार जो टीका है वो है धनराज शास्त्री की। धनराज शास्त्री एक राइटर है, उनका, उनकी एक पुस्तिका है स्मृति संग्रह। वो शानदार तरीके से उनकी लेखनी है और बहुत डिस्क्रिप्टिव इन नेचर है। यह आपको कुछ सेलेक्टेड लाइब्रेरीज में ही मिलेगी, रेयर बुक है। और आर्कियोलॉजिकल जो सोसाइटी है इंडिया की, उनके लाइब्रेरी में ये उपस्थित आपको मिलेगी। दिल्ली में भी है ये, जवाहरलाल नेहरू में। आगे लिखिए, तीसरा, तीसरे जो हिरण्यगर्भ है, तीसरे हिरण्यगर्भ के रूप में एक ऋषि को माना गया है, एक अध्यापक को माना गया है कि ये आचार्य थे, एक टीचर थे, ठीक है। और इनका वर्णन, इनका वर्णन अहिर्बंध्यु संहिता में मिलता है। अहिर्बंध्यु संहिता में रट्टा मार लेना इन सारी लाइनों को बिल्कुल। अहिर्बंध्यु संहिता में मिलता है। ये नेट की क्लास करने के बाद दुनिया के किसी टीटीसी की आवश्यकता आपको सिर्फ प्रैक्टिकल में ही पड़ने वाली है, थियरीज में तो आप इतने एक्सपर्ट हो जाओगे। अहिर्बंध्यु संहिता में मिलती है, ठीक है। अहिर्बंध्यु संहिता के अनुसार या इस संहिता के अनुसार ये जो आचार्य हिरण्यगर्भ हुए हैं, आचार्य हिरण्यगर्भ हुए हैं, अहिर्बंध्यु संहिता के अनुसार जो आचार्य हिरण्यगर्भ हुए हैं उन्होंने कर्मयोग संहिता एवं निरोध संहिता नामक दो किताबें लिखी। कर्मयोग संहिता एवं निरोध संहिता नामक दो किताबें लिखी, ठीक है। लेकिन अब इनको स्वीकार भी नहीं किया जाता है क्योंकि अहिर्बंधु जो थे वो खुद ही बहुत मॉडर्न थे और उनकी लेखनी, वो अपने पुस्तिका में ये क्लेम करते हैं अहिर्बंधु संहिता में कि ये जो मैं लिख रहा हूँ यही सबसे प्राचीन है, परंतु उससे पहले पुराणों में भी और महाभारत इत्यादि में भी वर्णित है हिरण्यगर्भ का नाम, इसलिए इनको बड़ा बहुत मतलब स्वीकार नहीं किया जाता है, ठीक है। आगे लिखिए, चौथे हिरण्यगर्भ के रूप में शंकर भगवान के एक शिष्य थे, उनका नाम भी हिरण्यगर्भ था। शंकर भगवान के एक शिष्य थे, उनका भी नाम हिरण्यगर्भ था, ठीक है। ये पुस्तिका है योग शिखो उपनिषद, उसमें ये स्वीकार किया गया है, योग शिखो उपनिषद में स्वीकार किया गया।
ठीक, आगे लिखिए, पांचवें हिरण्यगर्भ के रूप में एक ऋषि हुए हैं, उर्जित ऋषि उनका नाम था, उर्जित। कई जगह पे इनका नाम ऊर्जा या अन्य नाम भी आता है, परंतु उर्जित नाम माना जाता है। उर्जित ऋषि थे, उनके पिता के रूप में हिरण्यगर्भ का नाम आता है। ठीक है, बस। आगे लिखिए, छठे जो थे, छठे हिरण्यगर्भ परमेष्ठी प्रजापति के पुत्र थे। परमेष्ठी प्रजापति के पुत्र थे छठे हिरण्यगर्भ। ठीक है, और ये ये वाले हिरण्यगर्भ ऋग्वेद के मंत्रों में भी इनका योगदान रहा है। और ऋग्वेद में दसवें मंडल में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में एक सौ इक्कीसवें सूक्त से लेके एक सौ इक्कीसवें सूक्त में ये दसों मंत्र है। ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं?
एक हजार अट्ठाईस।
अच्छा, और मंत्र कितने हैं?
दस हजार चार
दस हजार चार
दस हजार चार सौ बासठ।
सौ बासठ।
बड़े एक्सपर्ट हैं आप। ऐसे ही याद रखोगे तो तो जेआरएफ हो जाएगा, है ना? याद रखना बस, दस हजार चार सौ आठ एक एक हजार अट्ठाईस। आपको पता है एक जीबी में कितने केबी होता है? कोई है बी कंप्यूटर साइंस?
एक हजार अट्ठाईस।
एक हजार चौबीस।
दस चौबीस।
एक हजार चौबीस।
चलो बहुत बढ़िया।
एक हजार चौबीस।
हाँ, ऋग्वेद वाले कुछ मिलता जुलता लिख रहे थे क्या?
एक हजार चौबीस होता है।
<laughs> वो वो भी कुछ ऐसा ही तो लिखे, one twenty four, one twenty eight.
हाँ।
हाँ ठीक है, चलिए आगे लिखते हैं। छठा हो गया। सातवें हिरण्यगर्भ में लिखिए, ये खुद ब्रह्मा जी को ही माना जाता है कि सातवें हिरण्यगर्भ स्वयं ब्रह्मा जी थे। सातवें हिरण्यगर्भ स्वयं ब्रह्मा जी थे, और इन्होंने ही योग का वर्णन किया है। इन्होंने ही योग का वर्णन किया है। ठीक है, इन्होंने ही योग का वर्णन किया है। बस। अब ये सात के सात हैं, इन सातों में दो लोगों का इतिहास ट्रेस हो जाता है बहुत पावरफुल तरीके से। एक तो शिव का इतिहास और एक ब्रह्मा का इतिहास। ठीक है, विष्णु के इतिहास के रूप में जो ऋषि हैं उनको विष्णु के अवतार के रूप में माना जाता है। तो ये स्वीकार किया जाता है कि ये तीनों लोग, इन तीनों का इनपुट हमारे शास्त्रों में रहा है। ठीक है, और इन्हीं तीनों के आधार पे, इन्हीं तीनों या चारों या सातों कह सकते हैं आप, इनके आधार पे ये लोग थे जिन्होंने योग के विषय में अपनी अपनी बातें रखी, जिसमें बहुत सारी चीज़ें प्रमाणिक नहीं मानी जाती है, परंतु जो भी प्रमाणिक माना जाता है वो पुस्तकों में लक्ष्य दर्शित है। ठीक है, अब बात आती है आगे की वेदों में कहाँ कहाँ योग है। तो सबसे पहले ऋग्वेद में लिखिए, लिखिए ऋग्वेद में, ऋग्वेद में <clears throat> प्रथम by eighteen by seven seven, one upon eighteen oblique seven कहा गया है। संस्कृत में लिखवा रहा हूँ, सिर्फ अर्थ लिखवा रहा हूँ, ठीक है। लिखिए कि विद्वानों का कोई भी कार्य, विद्वानों का कोई भी कार्य बिना योग के सिद्ध ही नहीं हो सकता, बिना योग के सिद्ध ही नहीं हो सकता। ठीक है, आगे लिखिए, अथर्ववेद में लिखा है, अथर्ववेद में, साथ ही ऋग्वेद में भी और सामवेद में भी। अच्छा, एक बात आपको मैं पहले बता दूं, बहुत सारे मंत्र जो है इन लोगों ने शेयर किया है। ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में, यजुर्वेद में बहुत सारे मंत्र जो है वो शेयर्ड हैं। तो आप बस इतना लिख सकते हैं, ऋग में, साम और अथर्व, इन तीनों में एक वर्णन आता है कि लिखिए, ईश्वर, ईश्वर अद्वितीय है, सर्वशक्तिमान है, सर्वशक्तिमान है, अखंड आनंद का कारक है, परिपूर्ण सत्य सनातन परम तत्व है, है। वो ईश्वर हमारी समाधि की स्थिति में, वो ईश्वर हमारी समाधि की स्थिति में, वो ईश्वर हमारी समाधि की स्थिति में दर्शन देने हेतु अभिमुख हो सामने आए। यानी इसमें योग की एक एक शब्दावली मिलती है, वो है समाधि। जो ये समाधि जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली ये शुद्ध रूप से योग का कॉन्सेप्ट है। जैसे मैंने आपको कल तीन बातें बताई थी ना कि यदि जब भी बात आएगी नाड़ियों की तो वो किससे संबंधित होगा, वो योग के ही मूल के रूप में माना जाएगा। लेकिन जब भी वात पित्त कफ की बात आएगी तो वो आयुर्वेद से संबंधित है, वो शुद्ध कॉन्सेप्ट जो है वो आयुर्वेद का है। सांख्य जो है वो पंचतत्व या पंचमहाभूत इन चीज़ों की तरफ ज़्यादा है, तो वो सांख्य का कॉन्सेप्ट है। फर्स्ट टाइम जो कॉइन किया गया टर्मिनोलॉजी वो, वो उन्हीं दर्शनों में किया गया। लेकिन योग का भी कुछ फिक्स टर्म है जिसमें अहिंसा जो है वो टर्मिनोलॉजी योग की है, समाधि जो है वो मतलब जो जो अष्टांग में आप पढ़ते हैं लगभग लगभग अधिकतर टर्मिनोलॉजी जो है वो बिल्कुल नेटिव है, योग से ही संबंधित है। आगे लिखिए, शुक्ल यजुर्वेद में कहा गया है, शुक्ल यजुर्वेद में कहा गया है, कि प्रत्येक योग में, प्रत्येक योग में एवं उसके समाधि में, एवं उसके समाधि में सहायता करने वाले परम ऐश्वर्य के कारक, परम ऐश्वर्य के कारक, ऐश्वर्य का मतलब होता है बहुत नेम फेम वाला, या नेम फेम से भी बेटर कह सकते हैं कि बहुत बहुत आनंद का जो जीवन हो, जिसका ऐश्वर्य हो, बहुत शानदार राजा कह सकते हैं। परम ऐश्वर्य के कारक इंद्र को हम आवाहित करते हैं। ये ऋग्वेद के ऋषि बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ। ऋग्वेद के ऋषियों का मानना था कि वो इंद्र को बुलाएँगे। ऋग्वेद नहीं, सॉरी, शुक्ल यजुर्वेद के ऋषियों का ये मानना था कि वो इंद्र को आवाहित करेंगे, किसके लिए? समाधि की प्राप्ति के लिए। और एक बात और मैं आपको बता दूँ, कल शायद ये बात रह गई थी, इंद्र जो है वो वेदों के सबसे प्रबल देवता हैं, यानी सबसे बेहतरीन देवता अगर माना जाए तो इंद्र को ही माना गया है। ब्रह्मा विष्णु महेश जो है वो देवता की श्रेणी में नहीं आते, वो देवता के ऊपर की जो पदवी होती है उस श्रेणी के हैं। तो कभी भी आप ब्रह्मा विष्णु महेश से किसी की तुलना मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वेदों को लिखा किसने, वेदों को किसने, वेद दृष्टा कौन है? ब्रह्मा है। और ब्रह्मा खुद शिव जी के दर्शन के चक्कर में पैदा हुए थे, है ना। और उनको बेचारे को श्राप मिल गया था जन्म लेते ही, ब्रह्मांड बना नहीं था। ये कहानी जानते हो कि नहीं जानते हो? ये कहानी नहीं जानते हो? फिर एक कहानी सुनना चाहते हो? कुछ नहीं है तो हाँ, नहीं कहानी सुननी है तो नहीं जानते। ये कहानी थी कि जब ये ब्रह्मांड जो पर ब्रह्म है, पर ब्रह्म परमात्मा ने जब ब्रह्मांड का निर्माण किया तो सबसे पहले ब्रह्मा का ही निर्माण किया कि ब्रह्मा आप जाइए और आप, आपका कार्य है कि आप इस इस संसार का निर्माण कीजिए। और उसके पालक के रूप में विष्णु का निर्माण हुआ। और जैसे ही इन दोनों का निर्माण हो गया तो जाहिर सी बात है कि दो बर्तन आपस में मिलते हैं तो टकराहट शुरू होती है। विष्णु बड़े संपदावान थे और बहुत बहुत शांत स्वभाव के थे, परंतु बावजूद इसके ब्रह्मा ने कहा कि ईश्वर ने मुझे पहले बनाया है, इसलिए जाहिर सी बात है विष्णुदेव कि मैं बड़ा रहूँगा, मेरी जो मतलब मेरी जो पदवी है वो आपसे बहुत बड़ी है। तो इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये सारी बातें तो ठीक है, लेकिन आपको जो गाइड करेगा वो मैं हूँ, यानी कि मेरी, मेरा बड़प्पन जो है वो मैं आपसे ज़्यादा सीनियर हूँ। और इस बात को लेके अब अब ब्रह्म जो थे, जो पर ब्रह्म है जिनका वर्णन नहीं किया जा सकता, वैसे ब्रह्म ने फिर एक एक ज्योति पुंज को अवतरित किया। एक ज्योति प्रकाश, एक बड़े से खंबे के समान ज्योति प्रकाश अवतरित होते हैं। और ज्योति प्रकाश से आवाज आई कि आप ऊपर की तरफ जाइए और आप नीचे की तरफ जाइए। ब्रह्मदेव ऊपर की तरफ जाएँगे और विष्णु जी नीचे की तरफ जाएँगे। और जो मेरे कोनों को ढूंढ लेगा, यानी कि मेरा था, यानी मेरा अंदाजा लगा पाएगा कि मैं कितना बड़ा हूँ, या जो मेरे कोने तक पहुँच जाएगा और जो पहुँच के वापस वहाँ से आके मुझे बता देगा कि हाँ मैं पहुँच गया कोने तक, तो उसे स्वीकार कर लिया जाएगा कि हाँ आप बड़े हैं। और ब्रह्मा जी तुरंत ये सुनते ही वो आकाश की तरफ मतलब निर्वात में उड़ान भरना शुरू किए और नीचे की तरफ विष्णु जी का जाना शुरू हुआ। विष्णु जी गए, जाते गए जाते गए जाते गए जाते गए, उनको बिल्कुल नहीं मिला। ब्रह्मा जी के साथ यही बात थी, लेकिन ब्रह्मा जी बीच में ये सोच गए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि विष्णु पा गया हो कोना और वो मेरे से जल्दी पहुँच जाए। तो ब्रह्मा जी आधे रास्ते से उन्होंने केतकी के फूल से ये सेटिंग कर ली। केतकी का जो फूल है उससे कहा कि केतकी एक काम करो, तुम यहाँ पे हो, केतकी का फूल जो है वो ये माना जाता है कि उसकी लाइफ जो है वो बहुत बड़ी है। तो केतकी के फूल से स्वीकार किया गया कि ठीक है तुम चलना और ज्योति पुंज से कह देना कि हाँ हाँ मैं देखी हूँ, ब्रह्मा जी ने ब्रह्मा जी पार तक तो पहुँच गए थे। केतकी का फूल बोला ठीक है चलो, इसके बदले मुझे क्या मिलेगा? बोले मैं तुम्हें बिल्कुल पूजनीय बना दूँगा, ठीक है। तो केतकी के फूल ने स्वीकार कर लिया और फिर ब्रह्मा जी आ गए। ब्रह्मा जी आए तो पूछे विष्णु कहाँ है? तो पहला सवाल उनका ये था, बोले विष्णु तो अभी आए नहीं। तब तक विष्णु भगवान भी प्रकट हुए, बोले मैं आ गया। तो बोले हाँ जी विष्णु जी बताइए आप ढूंढ पाए? तो विष्णु जी ने सच स्वीकार कर लिया, बोला नहीं नहीं मैं मैं ढूंढ नहीं पाया, मुझे तो अंदाजा ही नहीं मिला कि ये ज्योतिपुंज कहाँ तक है, कितनी गहराई है इसकी, इसका कोई अंदाजा नहीं है। और ब्रह्मा जी से पूछा गया तो ब्रह्मा जी मुस्कुराए, बोले हाँ हाँ मैं तो जस्ट वहीं से आ ही रहा हूँ, बस मैं ऊपर छूने नहीं गया था, लेकिन मैं दूर से देख लिया था कि वो ऊपर ख़त्म हो रहा है। तो बोले कि अच्छा, बोले हाँ नहीं विश्वास है तो पूछ लो, उधर ही केतकी का फूल ही टहल रहा था, इससे पूछ लो, केतकी बताओ। तो केतकी ने कहा yes sir I saw him, मैंने देखा ये कोने तक तो पहुँच गए थे। अब वो इतना सुनना था कि वो ज्योति प्रकाश जो है वो प्रस्फुटित हुआ और एक नए महादेव के रूप में जन्म हुआ शिव का, आदि योगी शिव का। और वो शिव जब प्रकट हुए तो उन्होंने सबसे पहला काम केतकी के फूल को ही award of honour, guest of honour दिया। कहा कि केतकी मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम्हारी पूजा, तुम पूजा में अवैध होगी, यानी किसी भी पूजा में केतकी का फूल इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। शिव जी का श्राप नंबर एक। और उसके बाद ब्रह्मा जी को ये कहा कि मिस्टर ब्रह्मा आप पुष्कर तक के लिए सीमित किए जाते हैं, इसके बाद आपका मंदिर कहीं नहीं होगा, आपकी पूजा नहीं होगी। You have to perform your duties, क्योंकि ब्रह्म ने आपको अवतरित किया है, बट मीनवाइल आप पूजे नहीं जाएँगे, आपकी पूजनीयता समाप्त की जाती है। और उसके बाद फिर ब्रह्मा जी ने बहुत तप तपस्या की, फिर एक नई कहानी जन्म लेती है पुष्कर में क्यों उनका मंदिर है, बाकी विश्व में कहीं ब्रह्मा का मंदिर नहीं है, कारण यही है। और फिर वहां से शिव आते हैं, the great destroyer, लेकिन डिस्ट्रॉयर से ज़्यादा जन्म देता, करता, पालक, पोषक, नाशक, सब कुछ जो एबिलिटीज हैं वो शिव के अंदर। और फिर शिव स्थापित होते हैं, फिर वो बाकी शिव महापुराण की कथा आप बाखूबी जानते हैं, फिर कभी आएगी तो मैं आगे की और कहानी बताऊंगा, ठीक है। तो ये ये कहानी थी। कहाँ से ये बात शुरू हुई थी, कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया, बात क्या हो रही थी?
हम्म।
शुक्ल यजुर्वेद की उसके बारे में लिखा था।
हाँ, शुक्ल यजुर्वेद के बारे में बता रहा था कि समाधि को अ, उस- अ, शुक्ल यजुर्वेद ने, मैं इंद्र के विषय में बता रहा था आपको कि इंद्र जो है वेदों में इंद्र की महत्ता ज्यादा है। ब्रह्मा विष्णु महेश जो है वो इन तीनों के परे हैं। ठीक है। अब बाकी देवताओं में जितने भी देवता हैं, चाहे वो धौ हो, चाहे वो अग्नि हो, चाहे वो सूर्य हो, चाहे वो इंद्र हो, चाहे वो चंद्र हो, बाकी सबका अपना अपना एक प्रोटोकॉल है। लेकिन इन सारे प्रोटोकॉल में ढाई सौ मंत्र जो ऋग्वेद में लिखे गए वो इंद्र के लिए लिखे गए। और इंद्र को देवताओं का राजा, द लीडर ऑफ गॉड्स, यानी ईश्वर के ईश्वर के लीडर के रूप में, नेता के रूप में उनको प्रतिबिंबित किया गया। और ढाई सौ मंत्र लिखे गए उनके लिए, अ, अ, क्या इंद्र के लिए। इंद्र जो थे, चूंकि वो बड़े बायस हो गए महाभारत में, उसके बाद से उनकी शक्तियों को लिमिटेड कर दिया गया। बायसनेस बहुत आई उनके में, कर्ण वाले कांड में वो बहुत बायस हो चुके थे। बायस यानी एक ही पक्ष के प्रति ज्यादा हो गए थे, चूंकि ये जो पांचों पांडव थे इनको सभी मूल देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त था। ये वापस एक कहानी है महाभारत की। उसके बाद से जब फिर विष्णु अवतार में श्री कृष्ण आते हैं तो इन्होंने क्या किया, सारे देवताओं की शक्तियों को लिमिटेड कर दिया। नहीं तो आज आप भी जो है भस्मासुर जैसे शक्ति मांग लेते ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके। ब्रह्मा जी पहले बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते थे। किसी भी कोई भी राक्षस जो है वो जल्दी किसको प्रसन्न करने में ज्यादा फोकस करता था, ब्रह्मा जी को, क्योंकि वैसे उनकी कोई पूजा नहीं करता था। तो ब्रह्मा जी से शक्ति लेके आता था कि प्रभु मैं किसी को छू दूं भस्म हो जाए, ठीक है। और बाकी ऐसे भस्मासुर का, भस्मासुर की भी कहानी आप जानते होंगे, ठीक है। तो ऐसे भस्मासुर जो है वो जन्म लेता है। तो कई सारी कहानियां हैं। कहने का मतलब ये है कि इंद्र को वेदों का ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है कि वेदों में सबसे ज्यादा मंत्र किस देवता के लिए लिखे गए हैं, इंद्र के लिए। और उससे सेकंड स्थान पे कौन आता है, अग्निदेव के लिए। अग्निदेव के लिए 200 मंत्र लिखे गए हैं ऋग्वेद के अंदर, ठीक है। तो शुक्ल यजुर्वेद में ये बात स्वीकार की गई कि हम लोग समाधि के लिए इंद्र को ही आवाहित करते हैं। बाद में थोड़ी इंद्र भगवान की मार्केट समाप्त हो गई, नहीं तो महाभारत के चक्कर में नहीं तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि अभी भी हम लोग ये जो अपने लोकल देवता हैं उनको याद कर रहे होते हैं। और एक और चीज मैं आपको बताता हूँ, इस बीच के जैसे मोदी गवर्नमेंट है ना, बीच के लोगों को समाप्त कर दिया। पहले ऐसा होता था कि पहले पैसा निकलता था केंद्र सरकार से, फिर राज्य सरकार के पास जाता था, फिर जिला प्रशासन में जाता था, फिर उसके बाद मतलब डीएम के पास, फिर एसडीएम के पास, फिर तहसीलदार के पास, फिर पटवारी के पास, फिर लेखपाल के पास, फिर आपके पास पहुंचता था। यानी सौ रुपये निकला तो आपके पास पहुंचा दस दस पैसा। पहले भी ऐसा होता था वैदिक काल में भी। वैदिक काल में ईश्वर से आशीर्वाद, ब्रह्म ब्रह्म का ध्यान, फिर तीन देवता जो है, जो महादेव है, विष्णु है, ब्रह्म है, उसके बाद जो बीच वाले जो देवता होते थे, इंद्र हो गए या अग्नि हो गए या सूर्य हो गए या वायु हो गए, ऐसे देवता। उसके बाद लोकल देवता आते थे जो आपके ग्रामीण क्षेत्र के आते थे। आप सभी के ग्रामीण क्षेत्र में आप बहुत ध्यान से देखिए, सोचिए तो एक ना एक कोई ना कोई लोकल बाबा जरूर होंगे या कोई ना लोकल माता जी, ठीक है, कि आप लोग क्या है, कोई ऐसे लोकल देवता जो मतलब लोकल यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के देवता, आपके यहाँ जरूर ऐसा कोई होगा। यदि आप नहीं जानते तो आप ढूंढिएगा आपका कुल देवता कौन है, ऐसा नाम जरूर होगा। जैसे अ, मेरे एक मित्र हैं, अभी उन्होंने परसों दुकान खोली है सीमेंट की, राजस्थान से है। तो उनके उनकी दुकान का नाम है माँ कैला देवी अ, सीमेंट प्रतिष्ठान। तो मैंने पूछा, बड़ी जिज्ञासा हुई कि माँ कैला देवी कौन है, तो उन्होंने बताया कि राजस्थान की एक ये लोकल माता जी हैं जो बड़ी देव शक्ति के रूप में स्थापित है। ऐसे ही गोगा प्रभु जी जो हैं, गोगा महाराज, ऐसे बहुत सारे नाम हैं लोकल में, अगर आप जाके देखेंगे तो आपके यहाँ भी जरूर ऐसा कोई ना कोई होगा। ठीक है, चलिए आगे लिखते हैं, अगले में बढ़िए अथर्ववेद की तरफ बढ़ते हैं। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, अथर्ववेद का दसवां by ten by one by thirty one, most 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 important. ठीक है, हठ योग का वर्णन सर्वप्रथम अगर कहीं देखने को मिलता है तो लिखिए, ये आपको संस्कृत का श्लोक लिखना होगा। लिखिए, अष्टचक्र नौ द्वारा देवानाम पुर्योधया, अष्टचक्र नव द्वारा देवानाम पुर्योधया, देवानाम पुर्योधया, तस्याम हिरण्यमय कोशः, तस्याम हिरण्यमय कोशः स्वर्गो ज्योतिषावृतः। रिपीट, अष्टचक्र नौ द्वारा देवानाम पुर्योधया तस्याम हिरण्यमयः कोशः स्वर्गो ज्योतिषावृत्त। इसका अर्थ हुआ आठ चक्र नौ द्वार से यह हम,
सर एक बार और सेकंड लाइन।
तस्याम हिरण्यमय कोशः स्वर्गो ज्योतिषावृतः। आगे लिखिए, आठों चक्र नवो द्वार से युक्त हमारा यह शरीर देव स्वरूप है। रफ्तार चलाइए, हाथ बिल्कुल बिल्कुल दौड़ता हुआ। हम्म, आठ चक्र नौ द्वार से युक्त हमारा यह शरीर वास्तव में देव नगर के जैसा है। इसमें एक हिरण्यमय कोश है, इसमें एक हिरण्यमय कोश है जो ज्योति और आनंद से पुलकित होता रहता है, जो ज्योति और आनंद से पुलकित होता रहता है, ज्योति और आनंद से पुलकित है। इसी आनंद की प्राप्ति का नाम योग है, इसी आनंद की प्राप्ति का नाम योग है। ठीक है, इसी आनंद की प्राप्ति का नाम योग है। ठीक है, आगे लिखिए, वेदों में वेदों में योग के कई सारे अन्य भाव भी वर्णित हैं। आगे एक लिखिए। अब कुछ कुछ मैं आपको एक अभी एक रिसर्च पेपर प्रकाशित हुआ था थोड़े दिन पहले हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय में, तो वो मैं आपके साथ अभी देखता हूँ, अगर होगा तो टेलीग्राम पे साझा कर लूँगा, आप लोग टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। वेदों में योग परंपरा का बहुत बहुत शानदार वर्णन उस उसमें उस रिसर्च पेपर में पब्लिश किया गया था। ठीक है, बड़े अच्छे तरीके से उसको लिखा भी गया था। ठीक है, तो उसे पढ़िएगा और उसका इम्पैक्ट फैक्टर भी बहुत शानदार है। ठीक, तो ये सारी बातें हैं योग से संबंधित। अब आएगा उपनिषदों में योग, उपनिषदों का वर्णन जो है, जो हमें दस पढ़ना ही है। हेडिंग मत डालिएगा इसे, उपनिषदों में योग, ये आपका बहुत बड़ा वास्ट सिलेबस है उपनिषदों में योग, क्योंकि कई सारे उपनिषद ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, छांदोग्य, ऐतरेय, तैत्तिरीय और बृहदारण्यक, इन सब का वर्णन हमें करना है और इन सबको one by one one by one ऐसे लेके चलेंगे। इसके अलावा आपके सिलेबस में एक और चीज़ है, वो है प्रस्थान त्रयी का वर्णन है, पुरुषार्थ चातुष्टय का वर्णन है, जो सेकंड हेडिंग में आपके साथ जारी होगा, जिसके विषय में हम लोग कल अपनी चर्चा को जारी रखेंगे। आज के लिए आपको एक मैं होमवर्क देता हूँ, आप लोग अभी जैसे कक्षा समाप्त हो तो जाइएगा और इस होमवर्क को कंप्लीट करके आइएगा। होमवर्क लिखिए, कुछ मैं आपको नाम दे रहा हूँ, उन्हीं नामों के आधार पे आपको आ, कुछ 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 डेटाबेस लिख के लाना है कि आखिर वो चीज़ क्या है। ठीक है, जो भी मैं आपके सामने बोलूँगा तो लिख लीजिए। सबसे पहले लिखिए, पहली चीज़ लिखिए कि जो आ, क्या है, शिक्षा कल्प निरुक्त, शिक्षा शिक्षा कल्प निरुक्त व्याकरण छंद और ज्योतिष, और ज्योतिष, इन छह वेद के अंगों पे, ये छह वेद के अंग हैं, इन छह वेद के अंगों पे तकरीबन एक हजार शब्दों में आपको एक ऐसे लिखना है, निबंध लिखना है। वन थाउजेंड वर्ड्स में एक निबंध लिखना है। ये छयों के छयों वेद के अंग हैं और आपका कार्य है कि आप इनके ऊपर जाके रिसर्च करेंगे और कोशिश करेंगे कि पूरा पूरा जो भी आपके समझ में आए थोड़ा बहुत वो लिखे। और ये याद रखिएगा कि ये वेदांग जो है अपने हिसाब से मत लिखिएगा, यानी कि ये नहीं कि शिक्षा बहुत ज़रूरी है, शिक्षा के बिना मनुष्य का जीवन शून्य है, शिक्षा मनुष्य को सही दिशा में प्रेषित करती है, ये सब मत लिखना। ये वैसे ही हो जाएगा जैसे गाय के चार पैर हैं, गाय हमारी माता है, है ना, गाय की एक प्यारी सी पूंछ होती है, उसकी दो शानदार सींग होती है, ऐसे ऐसे मत लिखना, ठीक है, दूसरी कक्षा वाला। हाँ, बाकायदा शिक्षा के विषय में लिखेगा कि शिक्षा के किन किन प्रकारों का वर्णन जो है वो किया गया है, स्वरों का वर्णन कैसे होता है, कौन कौन सा कंठव्य है, तालव्य है, मूर्धा है, दंतव्य है, ओष्ठव्य है, है ना, इसके विषय में थोड़ा थोड़ा आपको वर्णन करना होगा कि शिक्षा से आप कैसे बोल पाते हैं। फिर कल्प सूत्र की व्याख्या, व्याकरण का पूरा सिस्टम, और फिर सब कुछ आप देखेंगे तो धीरे धीरे आप मिलता चलता चला जाएगा। ठीक है, तो कोशिश कीजिएगा कि आप अच्छे से लिखें, लिखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। ठीक है, और वेदांग जानना बहुत ज़रूरी है। वेद मैंने पढ़ा दिया, वेदांग आप पढ़ लीजिए, उपनिषद मैं पढ़ा दूंगा, स्मृतियां आप स्वयं देख लेंगे, क्योंकि जो कोर कॉन्सेप्ट है वो आपको कक्षा में बताया जाना चाहिए जो आपके परीक्षा में आने वाला है। लेकिन जो सपोर्टिव कंटेंट है, जो आपके सिलेबस में नहीं है, जो सिलेबस में होना चाहिए, है ना, तो वो आपको अपने मन से थोड़ा सा फोकस कर लेना होगा। क्योंकि जब आप किसी चीज़ को पढ़ रहे होते हैं तो हमेशा याद रखिए, यदि मैं आपसे बोलूं कि महात्मा गांधी एक ऐसे व्यक्ति थे जो जिन्होंने अपने जीवन में बहुत अ, अहिंसा को बहुत फॉलो किया, ये लाइन मैंने आपको लिखवा दी और आपने इस बात को याद कर लिया कि महात्मा गांधी बहुत अहिंसक थे। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूंगा कि कोई एक इंसिडेंट बताइए क्यों अहिंसक थे महात्मा गांधी, कोई बता सकता है कोई इंसिडेंट महात्मा गांधी के अहिंसक होने का कारण, या उनके अहिंसक होने का सबसे बड़ा बलिदान क्या था, सबसे बड़ा नुकसान उन्होंने क्या झेला था? ये आप तभी बता पाएंगे जब आप महात्मा गांधी को पढ़े होंगे। जाहिर सी बात है, आपने पढ़ा नहीं, आपने ये जरूर सुना कि अहिंसा के सबसे बड़े पुजारी बापू थे, महात्मा गांधी थे, लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि क्यों थे तो आप ये नहीं बता पाएंगे, शायद कभी ना बता पाए जब तक आप गांधी को ना पढ़ लें। ऐसे ही वेदों में का वर्णन क्यों आता है, ये बात है ना, आप तब समझ पाएंगे जब अ, किसी माध्यम
I couldn't find that in your Apple Music library. You can ask for a radio station or.
से।
क्या सुनाई देता है आपको भी क्या? ये क्यों ये समझ जाता है, मैं इसको, इसको लगता है मैं इसको कुछ ऑर्डर दे रहा हूँ। <laughs> हाँ, तो क्या कह रहा था, इसको मैं आज देखता हूँ कैसे इसको बंद करता है परमानेंटली। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप थोड़ा बहुत अपने अपने हिसाब से कोशिश करेंगे तो अच्छी अच्छी चीज़ें आप प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, तो वेदों के का प्रारूप आप वेदांगों से बहुत हद तक समझ सकते हैं कि वेदांगों में क्या लिखा गया। ठीक है, चलिए एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ, आप जो काम करने वाले हैं वो करने के बाद आप क्या जान जाएंगे वो मैं एक प्रश्न से आपको समझा देता हूँ। अगर आप ये वेदांग लिख लेंगे तो आपको क्या-क्या पता चल जाएगा। कोई बता सकता है कि गायत्री महामंत्र किस छंद में लिखा गया है? Anyone please?
Sir अनुष्टुप छंद।
अनुष्टुप छंद, बहुत बढ़िया, शानदार। त्र्यंबक मंत्र कोई बता सकता है किस छंद में लिखा गया? अच्छा, त्र्यंबक मंत्र क्या है, कितने कितने प्रतिशत हिस्सा या कितना हिस्सा उसका ओष्ठभ्य है, तालुभ्य है, मूर्धन्य है? नहीं है ना? मतलब ये एक नई चीज मिल रही है ना आपको, आपको ऐसा भी होता है गायत्री मंत्र का कोई छंद भी होता है, ये एक चीज मिली ना, ये आप समझ जाएंगे जब आप जाएंगे उसमें। मैंने कई बार बताया है ये कि गायत्री मंत्र अनुष्टुप छंद में लिखा गया है, अनुष्टुप में लिखा गया। ठीक है, चलिए, और कोई बात हो तो बताइए, आज हमारे पास समय है, हम लोगों ने टारगेट।
सर मुझे एक बात पूछनी थी। <laughs>
प्लीज पूछिए।
आज मैंने क्या मेरी आंखें चेक करवाई थी, तो मेरा मतलब साल भर से चश्मा चढ़ा हुआ है मेरे आंखों पे।
ओहो। हम्म।
चार महीने पहले मतलब चेंज करवाया था, तो आज वापस चेक करवा के आई तो मेरे एक आंख में मतलब कम हो गया, मतलब बिल्कुल नॉर्मल वाला हो गया, बस ग्लास लगाने के लिए थोड़ा बहुत पॉइंट देना पड़ेगा उनको।
हम्म।
लेकिन ये जो लेफ्ट आंख है उसमें मेरे माइनस था, वो प्लस हो गया। तो ये क्या हुआ कि एक में कम और एक में मेरा बढ़ गया, क्या करूं?
एक बार और सेकंड ओपिनियन लीजिए, सबसे पहला काम तो यही कीजिए। आज मैं एक केस देख रहा था तो एक बाईस वर्षीय बच्चे को अ, जहाँ से वो चेक करा के आया, तो बाईस वर्षीय बच्चे को ये बताया गया कि उसको ब्रोंकाइटिस है। और मैंने जब सांस सुनने की कोशिश की तो ऐसा मुझे लगा ही नहीं कि ब्रोंकाइटिस है। तो मैंने बोला कि एक बार आप जाइए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चेक करा के लाइए, क्योंकि अभी सिर्फ जिस पे भरोसा किया जा सकता है वो है सरकार, क्योंकि बाकी एमबीबीएस जर्मनी और लंदन वालों पे भरोसा नहीं है। तो लिहाजा वो गया, एक रुपए की पर्ची कटाई और गवर्नमेंट वालों ने उसे बिल्कुल उसके सारे टेंशन को मिनट भर में हर लिया। बोला ब्रोंकाइटिस तो छोड़ो, दूर दूर तक तुम्हारे तुम्हें तो सांस ही ज़्यादा आ रही है, गहरी सांस कम लिया करो, थोड़ा कम सांस लो, इतनी सांस का क्या करोगे। कहने का मतलब ये है कि सेकंड ओपिनियन इज इम्पोर्टेंट। ठीक है,
नहीं सर, पर पता है क्या हुआ मेरे साथ, जब उन्होंने पहली बार चेक किया ना तो शायद दूसरे को लगा कि गलत चेक किया है, तो उन्होंने मेरा दो बार चेकअप किया इस चीज का।
कोई बात नहीं, तो आप डॉक्टर भी बदल के एक बार देखिए, एक बार और कोशिश कीजिए, हो सकता है उनके उनके लेंस में या उनके दूरी में कुछ अंतर दिखे।
है ना।
नहीं तो सर ये पॉसिबल नहीं है क्या कि मेरा पहले माइनस था और वो अचानक चार महीने के अंदर प्लस हो गया?
नहीं पॉसिबल क्यों नहीं, ठीक हो जाना तो अच्छी बात है, लेकिन डायप्टर चेंजेस जो होता है, इसे डायप्टर में चेक करते हैं, तो डायप्टर चेंजेस इतना रैंडम नहीं होता है, है ना। डायप्टर चेंजेस जो है वो या तो आप लहसुन खूब खा रही हो तो परिवर्तन संभव है, या तो फ्लेक्सीड्स बहुत खा रही हो, या पालक खूब खा लिया हो आपने, खूब घास।
नहीं वो तो मैंने खाया सर्दियों में, पर वो एक आंख पे असर हुआ क्या कि एक आंख पे तो कम हो गया और एक आंख मेरी मतलब ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है उसमें।
कह रहा हूँ एक बार एक बार जब आप सेकंड ओपिनियन ले लेंगे उसके बाद इस विषय पर चर्चा जारी रहेगी, फिर हम लोग कुछ और पूछेंगे। ठीक है।
अच्छा। और सर वैसे करना क्या चाहिए मुझे कि मेरा मतलब कम हो जाए मेरा चश्मा?
तो वो अभी जब आप एक बार चेक कर लेंगी तब तब मैं बताऊंगा आपको क्या करना चाहिए। यही करना चाहिए, लहसुन ज़्यादा खाइए, पालक ज़्यादा खाइए, हरी घास पे चलिए, तनाव कम लीजिए, जितना तनाव लेंगे उतना, है ना। ये यही सारी चीज़ें हैं। आंखों के विषय में बहुत सारी चीज़ें नहीं फॉलो की जा सकती, है ना, और बहुत सारी रिसर्च भी नहीं है, और बिना रिसर्च के बात करने का मतलब है कि हवा में।
पर ऐसे कहते हैं ना कि एक बार चश्मा चढ़ जाएगा तो वो उतरेगा नहीं।
कहने को तो कुछ भी कहते हैं, कहने को तो अ, बहुत सारी चीजें कहते हैं, है ना। कहने का क्या, कहने वालों पे फोकस मत कीजिए, हम लोग तो किताबी आदमी है, जो चीज किताबों ने कहा वही स्वीकार करते आते हैं, बस। ठीक है, एक बार और सेकंड ओपिनियन लीजिए, फिर इस विषय में बात करूंगा। चलिए ठीक है, आज की कक्षा को हम समाप्त करते हैं, है ना।
सर
हाँ जी।
सर जो हम लोग लिखे हैं कि सातवें हिरण गर्भ ही स्वयं ब्रह्मा जी हैं, तो ये किस टेक्स्ट में लिखा हुआ है?
ये
इन्होंने जो उसका वर्णन किया है।
हाँ, ये वेदों में ही वर्णित है कि स्वयं ब्रह्मा के रूप में अ, सातवें हिरण्यगर्भ को स्वीकार किया गया। हालांकि इसको भी बहुत हद तक स्वीकार नहीं करते हैं कि स्वयं ब्रह्मा ही थे, बट मीन वाइल इनका इनका वर्णन जो है वो स्वीकार किया जाता है। अ, जब सृष्टि निर्माण की जब भी बात आती है तो वहां पे देखा जाता है, एक एक माना जाता है कि ब्रह्म संहिता करके एक पुस्तक थी जिसमें ब्रह्मा जी ने योग का वर्णन किया था और स्वयं को हिरण्यगर्भ के रूप में स्थापित किया था। ब्रह्म संहिता जो है वो आपके प्रश्न का मूल उत्तर है, परंतु ऐसी पुस्तक अभी उपस्थित ही नहीं है। ठीक है, तो बस ये स्वीकार किया जाता है कि वही थे। ठीक है, और कोई और कोई प्रश्न?
सर मैं ये पूछ रही थी जो षोडश कर्म और षोडश अ, सोलह संस्कार होते हैं वो अलग अलग होते हैं या एक ही है? जैसे कोई पूछे षोडश कर्म क्या है तो सो, सोलह संस्कार ही बताने हैं।
हाँ, षोडश कर्म षोडश संस्कार वैसे तो एक ही माना जाता है, जिसमें गर्भाधान, पुंसवन, सीमांतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण और निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म, विद्यारंभ, कर्णवेध, यज्ञो यज्ञोपवीत और यज्ञोपवीत के बाद वेदारंभ, केशांत, है ना, केशांत देखो, फिर समावर्तन, विवाह, ठीक।
और सर एक और जैसे आसनों में फॉरवर्ड बेंडिंग करते हैं तो एक्सहेल करते हुए आगे झुकते हैं जैसे पश्चिम उत्तानासन में, तो उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम पे क्या इफेक्ट होता है?
हम्म। रेस्पिरेटरी सिस्टम बड़ा इससे अ, जो एल्वोलाई सैक होती है आपके छाती के अंदर, खास करके जो ब्रोंकियल ट्यूब्स का बिल्कुल अंतिम हिस्सा है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। जब भी आप पृथ्वी की तरफ जा रहे होते हैं, झुक रहे होते हैं, तो आपकी शरीर जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रही होती है। और कॉन्ट्रैक्शंस के दौरान सारी सांस का बाहर निकल जाना बड़ा आवश्यक होता है। जैसे ही सांस बाहर निकलेगी और वापस से जब आप ऐसे जब चौड़ा करते हैं, वापस बैक आउट आते हैं आप, तो गहरी सांस लेते हैं, तो पॉसिबिलिटी होती है कि जितनी क्यूबिक श्वास आपके प्रत्येक ब्रोंकीज में गई उसका डबल भी आने की संभावना बढ़ जाती है। यानी सपोज कीजिए आपकी छाती में फॉर एन एग्जाम्पल सौ ब्रोंकीज है और सौ ब्रोंकीज की हजार एल्वोलाई सैक है, तो उसमें से तकरीबन नब्बे ब्रोंकीज या अस्सी ब्रोंकीज इन जनरल यूज में है और उन अस्सी में से आठ सौ एल्वोलाई सैक को आप यूज कर रहे हैं। परंतु जैसे ही आप एक्सहेल और इनहेल के नेचुरल प्रोसेस को शुरू कर देते हैं तो धीरे धीरे अस्सी का वो नब्बे हो जाता है, नब्बे ब्रोंकीज यूज में आती है और नौ सौ एल्वोलाई सैक आती है। यानी ये परसेंटाइल में अगर आप देखते हैं तो, तो कभी भी पृथ्वी की तरफ जाते हैं तो हमें एक्सहेल करना इसीलिए अनिवार्य माना गया है कि शरीर जो है वो कंट्रैक्ट हो रही होती है। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच। आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं। कमर गर्दन सीधी, शांति पाठ। ओम विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासो यद् भद्रं तन्यासुः। ओम शांति शांति शांति। सर्वा अरिष्ट सुशांतिर्भवतु। चलिए, बहुत बहुत आभार आप सभी लोगों का। आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं। वापस कल मुलाकात होगी अपने समय से। Thank you so much.